नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपके अपने YouTube channel में। दोस्तों आज हम जानेंगे CEILING Hook के बारे में। CEILING Hook क्या है, इसकी लंबाई कितनी होगी, किस मेटल से तैयार किया जाता है और इसका यूज फायर में कहां पर करते हैं। तो उससे पहले चैनल पर नए हैं तो एक बार सब्सक्राइब का बटन जरूर दबा दें। वीडियो अच्छी लगे तो लाइक करें, कमेंट करें, शेयर करें। तो चलिए फ्रेंड्स बात करते हैं अपने टॉपिक की तरफ। देखिए जो CEILING Hook होता है इसको अन्य नाम से यानी फायर हुक के नाम से भी जाना जाता है। फायर हुक के नाम से भी जाना जाता है CEILING Hook को। सीलिंग जो हुक है कुछ इस प्रकार का दिखाई देता है। ये इस प्रकार का एक यंत्र होगा जिसका आगे का जो पार्ट है वो नुकीला होगा। इसको स्टील मेटल के माध्यम से तैयार किया जाता है। ये कुछ इस प्रकार का दिखाई देता है CEILING Hook। देखिए जो CEILING Hook होता है उसका ये जो पीछे का पार्ट यहां से यहां तक वो या तो लकड़ी का बना होगा या फिर फाइबर ग्लास का बना होता है। या तो लकड़ी का बना हो सकता है या फिर फाइबर ग्लास के माध्यम से इसको तैयार किया जा सकता है। वुड या फाइबर ग्लास के माध्यम से इसको तैयार किया जाता है। आगे का जो ये पार्ट आपको दिखाई देता है ये होगा स्टील धातु का, स्टील का। ये यहां पे एक नुकीला हिस्सा होता है जिसके माध्यम से हम कोई भी ड्रिल छेद करने का काम करते हैं, तो इसको पॉइंट के नाम से जाना जाता है। पॉइंट के नाम से इसको जाना जाता है। ये ऊपर का जो उखड़ा हुआ जो पार्ट है वो खड़ा हुआ, इसको सपर के नाम से जानते हैं। सपर, इसको सपर कहा जाता है। सपर जो है वो 90 डिग्री एंगल के ऊपर खड़ा होगा कुछ इस प्रकार से। ये जो एंगल आपको दिखाई देता है वो कितना होगा, 90 डिग्री एंगल के ऊपर सपर को लगाया जाता है। आगे का जो ये पॉइंट है उसके माध्यम से हम कोई छेद वगैरह करते हैं और इस सपर के माध्यम से जब आग लग जाती है किसी स्थान के ऊपर तो उस स्थान पर सामान को उथल-पुथल करने के लिए इस सपर का ही यूज लिया जाता है।
मैं बात करूं इसकी लंबाई की, CEILING Hook की लंबाई, लेंथ, लंबाई होगी लगभग इसकी 2 से 2.5 मीटर। ये तो लंबाई है मीटर के अंदर, सबसे अधिक पूछी जाती है मीटर के अंदर ही, फिट में बहुत कम पूछते हैं। और फिट में अगर लिखना चाहें तो लिख सकते हैं 7 से 8 फिट इसकी लंबाई होती है CEILING Hook की। CEILING Hook की जो लंबाई होगी 7 से 8 फीट हो सकती है। इसका जो ये पार्ट दिखाई देता है सपर, ये लगभग 100 एमएम का होगा। कितने? 100 एमएम का होता है, 100 एमएम का इसका सपर होगा। तो ये है इसके जितने भी पार्ट होते हैं वो। पीछे का ये जो हिस्सा है लकड़ी या फाइबर ग्लास का बनाया जाता है, आगे से स्टील का बना होगा। नुकीले को पॉइंट के नाम से जाना जाता है। ये खड़ा हुआ जो पार्ट है उसको सपर कहा जाता है। लंबाई 2 से 2.5 मीटर होगी, फिट में 7 से 8 फीट हो सकती है। सपर जो होगा 100 एमएम होगा और इसका सपर का जो कोण है वो कितना होगा, वे 90 डिग्री एंगल के ऊपर लगाया जाता है। सपर का जो एंगल जो होगा वो कितना होगा, 90 डिग्री एंगल के ऊपर इसको तैयार किया जाता है। जब भी किसी भी सामान को उथल-पुथल करना हो इसमें फंसा करके तुरंत हम खींचने का काम करते हैं। तो ये तो होते हैं इसके पार्ट्स नेम, लंबाई कितनी होगी, किस मेटल का बना होता है। अब बात करते हैं यूज के बारे में, इसका यूज हम कहां पर करते हैं। देखिए, जब भी कोई आग लग जाती है उस दौरान सामान को उथल-पुथल करने के लिए CEILING Hook का यूज लिया जाता है। सामान को उथल-पुथल करने के लिए। दूसरा पॉइंट की तरफ मैं बात करूं कि जब भी किसी भी बिल्डिंग के में छत के ऊपर आग लग जाती है और फायरमैन फायर फाइटिंग करके आग को बुझाने का काम करता है। कुछ इस प्रकार से देखिए, ये बिल्डिंग है, इस बिल्डिंग के ऊपर आग लगी। अब यहां से फायरमैन फायर फाइटिंग करके इस आग को बुझाने का काम करता है। जब फायरमैन पानी के माध्यम से आग को बुझाएगा तो जाहिर सी बात है इसकी छत के ऊपर पानी भर जाता है और पानी अधिक समय तक भरा रहेगा तो छत नष्ट भी हो सकती है या फिर अपनी मजबूती खो सकती है। तो इस पानी को निकालने के लिए किसका यूज लेते हैं? CEILING Hook का। CEILING Hook के माध्यम से इस छत के अंदर हम एक बारीक सा ड्रिल कर देते हैं, जिसके द्वारा जो पानी है ऊपर से नीचे की तरफ आना शुरू हो जाता है। यहां पर कंटिन्यू फायरमैन ऊपर की तरफ फायर फाइटिंग करता रहेगा और पानी जो है छत से नीचे की तरफ आता रहेगा। तो इससे बिल्डिंग भी सेफ रहेगी, सुरक्षित रहेगी और आसानी से फायरमैन फायर फाइटिंग करने का काम भी कर सकता है। तो इसलिए जब भी किसी बिल्डिंग की छत के ऊपर पानी भर जाता है तो उसमें इस नुकीले पॉइंट के माध्यम से ड्रिल के द्वारा हमें पानी को निकालने का काम करते हैं CEILING Hook के द्वारा। फिर दरवाजे को खोलने के लिए इसका यूज लेते हैं। दरवाजों को खोलने व बंद करने के लिए, डोर ओपन और क्लोज करने के लिए हम इसका यूज लेते हैं। जब भी किसी भी बिल्डिंग में आग लगी, किसी भी मकान के अंदर आग लगी, तो इस CEILING Hook के माध्यम से सपर जो है वो फंसा करके उस कुंडी के अंदर हम खींच लेते हैं। तो खींचने से क्या होगा कि जो दरवाजा है वो खुल जाता है और जब भी बंद करना होगा तो उसके माध्यम से हम बंद भी कर लेते हैं। तो इसलिए इसका यूज दरवाजों को खोलने व बंद करने के लिए किया जाता है। इसके अलावा मैं बात करूं तो जहां पर घास फूस में आग लग जाती है, तो घास फूस में आग लगेगी तो उसके जो बंडल होते हैं घास फूस के, उसको भी इस सपर के अंदर फंसा करके हमें आग से हटाने का काम करते हैं। आग को से आग को लगने के लिए जो घास फूस के अंदर जो आग लगती है उस आग को बचाने के लिए हम उस बंडल को खींचने का काम करते हैं। तो इस प्रकार से जो घास फूस के बंडल वगैरह होंगे, थैला वगैरह होगा, कोई बैग वगैरह होंगे, कपड़े वगैरह होते हैं, उन सामान को भी हमें आग से हटाने का काम करते हैं CEILING Hook के माध्यम से। या फिर कोई भी बिजली का बोर्ड वगैरह होगा, कोई बटन को ऑन ऑफ करने के लिए भी हम इसका यूज ले सकते हैं। ये जो नुकीला जो पॉइंट होता है उसके माध्यम से हम किसी भी बटन को ऑन या ऑफ कर सकते हैं, तो वहां पर भी CEILING Hook का यूज लिया जाता है। तो ये है CEILING Hook। CEILING Hook किसे कहा जाता है, दूसरा अन्य नाम क्या होगा, कौन-कौन से इसके पार्ट्स होते हैं, लंबाई क्या होगी मीटर में, फीट में, सपर कितना लंबा होता है और इसका सपर का जो एंगल होगा वो कितने एंगल पे बनाया जाता है, कोण पे तैयार किया जाता है। इसका यूज कहां पर किया जाता है? सामान को उथल-पुथल करने के लिए, दरवाजों को खोलने बंद करने के लिए, छत में ड्रिल करने के लिए, या फिर किसी भी बटन को ऑन या ऑफ करने के लिए हम CEILING Hook का यूज लेते हैं। तो ये था CEILING Hook। वीडियो अच्छी लगी तो लाइक करें, कमेंट करें, शेयर करें। इसी प्रकार की इंटरेस्टिंग वीडियो आप तक आती रहेगी। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।